हेलो दोस्तों, risgo trading के एक और वीडियो में आपका बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज का जो मेरा trade रहा ना वो लॉस में रहा। एक्चुअली एक्चुअली क्या हुआ ना वो आ, मैंने जो दो trade लिए ना उसमें थोड़ा बड़ा लॉस हो गया था, बट जो तीस, तीसरा जो trade लिया ना उसमें थोड़ा सा मेरा लॉस रिकवर हुआ और एक छोटे से लॉस के साथ मैंने अपने आज का trade क्लोज़ किया दोस्तों। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करते हैं कि कहाँ मैंने trade लिया, उसके पीछे क्या Psychology थी, क्यों वो trade, trade को मैंने एग्जीक्यूट किया और कहाँ पे मैंने अपना स्क्वायर अप किया पोजीशन को, सारा डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले Shoonya के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में जाते हैं दोस्तों और अपना ऑर्डर बुक देखते हैं। तो देख सकते हैं टोटल मैंने आज तीन trade लिए। पहला जो trade था दोस्तों वो तैंतालीस हज़ार आठ सौ का पुट मैंने बाई किया था दो सौ पाँच रुपये में और उसको स्क्वायर अप कर दिया दोस्तों एक सौ इक्यानवे रुपये साठ पैसे में नौ बजकर तीस मिनट चवालीस सेकंड में। दूसरा जो trade लिया था मैंने वो तैंतालीस हज़ार आठ सौ का पुट ही लिया था मैंने एक सौ चौरानवे रुपये, एक सौ चौरानवे रुपये में नौ बजकर इकतीस मिनट आठ सेकंड में और उसको स्क्वायर अप हुआ दोस्तों नौ बजकर इकतीस मिनट उन्नीस सेकंड में एक सौ नवासी रुपये में। और तीसरा जो आखिरी जो trade लिया ना मैंने दोस्तों वो चौवालीस हज़ार का पुट लिया था दो सौ आठ रुपये चालीस पैसे में दस बजकर छत्तीस मिनट में और उसको स्क्वायर अप किया दोस्तों दस बजकर छत्तीस मिनट तैंतालीस सेकंड में दो सौ अठारह रुपये पैंतीस पैसे में। अगर पोजीशन में हम लोग जाएँ तो देख सकते हैं पोजीशन में जो ये तैंतालीस हज़ार आठ सौ का जो पुट लिया था उसमें मेरा, मेरे को लॉस में देखने को मिला दो सौ उनासी रुपये और जो दूसरा जो लिया मैंने जो चौवालीस हज़ार का पुट लिया उसमें मेरे को profit देखने को मिला एक सौ उनचास रुपये पच्चीस पैसे। तो मेरा जो नेट लॉस हुआ दोस्तों वो आज का है एक सौ उनतीस रुपये पचहत्तर पैसे। अब चलिए चार्ट में जाते हैं और समझते हैं कि आज मैंने कहाँ trade लिया और क्यों लिया उसके पीछे। तो देख सकते हैं पहला जो trade है ना वो नौ बजकर तैंतीस मिनट, नौ बजकर तीस मिनट में मैंने trade लिया। तो अगर चार्ट में जाते हैं तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने इस कैंडल पे पुट बाय किया। अब इसके पीछे लेने के पीछे क्या Psychology थी दोस्तों मेरी कि क्या हुआ ना, ये जो डे, डे का जो मैंने जो रेजिस्टेंस ड्रॉ किया था दोस्तों उसको ये ड्रॉ कर, ये मतलब इसको ब्रेक करता है। सॉरी दोस्तों, डे, डे का डेली जो सपोर्ट मैंने जो ड्रॉ करा था उसको ड्रॉ, ये इसको ब्रेक करता है ये दो कैंडल। उसके बाद मैं यहाँ पे एंट्री ले लेता हूँ। क्या सोच के एंट्री लिया कि ये कैंडल थोड़ा सा पुल बैक करेगा और वो जो सपोर्ट को तोड़ा है उसको रेजिस्टेंस मान के दोबारा टच करके दोबारा मार्केट नीचे आएगा। लेकिन क्या हुआ दोस्तों, मैं पता है लाइव मार्केट में क्या होता है ना, आप सब कुछ भूल जाते हैं। Psychology क्या हुई, मैं यहाँ पे भूल ही गया कि ये जो देख रहे हैं ड्रैगन फ्लाई डोजी एक यहाँ पे क्रिएट हुआ है। तो यहाँ पे इतनी सिंपल सी चीज़ें मैं नहीं देख पाया ड्यूरिंग लाइव मार्केट और मैं यहाँ पे बाई कर बैठा, पुट एक तो बाई कर बैठा। उसके बाद क्या हुआ, मेरा एसएल हिट होता है। लेकिन दूसरा trade मैंने जो trade लिया इसके पीछे मुझे अभी तक मेरी Psychology नहीं समझ में आई कि मैंने ये trade दूसरी वाली क्यों दोबारा वही स्ट्राइक प्राइस का पुट मैंने दोबारा एग्जीक्यूट कर दिया। हो सकता है मैं आ, मतलब मार्केट से फाइट कर बैठा, यही एक रीज़न है दोस्तों। एक्चुअली मार्केट से मैंने फाइट ही किया कि मैं कैसे गलत हो गया, लेकिन मार्केट में एक्चुअली ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन पता है ना वो दोस्तों लोग सही कहते हैं कि जो trading है ना वो एक्चुअली क्या है ना, आपका सेटअप सिर्फ ट्वेंटी परसेंट है, एटी परसेंट जो होता है ना आपका साइकोलॉजी और डिसिप्लिन है। तो मैंने आज डिसिप्लिन को तोड़ा, अपना साइकोलॉजी को डिस्टर्ब हुई मेरी, और मैंने रिवेंज रिवेंज trade किया दोस्तों, चूँकि ऐसा नहीं करना चाहिए था। चलिए उसके बाद अपने आप को संभाला, अपने आप को कंट्रोल करा और अपने डिसिप्लिन पे दोबारा कमबैक किया। तो जो तीसरा जो trade जो जिसमें मेरे को profit मिला ना, वो मैंने यहाँ पे देख सकते हैं, एक शूटिंग स्टार फॉर्म होता है एक कैंडल। तो यहाँ पे मेरा जो प्रिंसिपल था वो सारे फुलफिल हो रहे थे। यहाँ पे जो शूटिंग स्टार पे कैंडल पे मेरा जो सेटअप था वो सारा फुलफिल हो रहा था। तो मैंने यहाँ पे झट से पुट को बाई कर बैठा। और जैसे ही मेरे डायरेक्शन में कैंडल जाता है दोस्तों, मैं क्या करता हूँ ना, जैसे ही मार्केट चौवालीस हज़ार के जोन में आता है ना, मैं झट से ही अपना profit को बुक कर लेता हूँ। क्यों बुक कर लेता हूँ? क्योंकि आप लोग को पता ही होगा कि जो राउंड राउंड फिगर जो नंबर होता है ना, वो बहुत ही सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करता है, क्योंकि आप लोग को पता ही है। और ये जो देख रहे हैं ये थाउजेंड का राउंड फिगर नंबर था, तो ये डेफिनेटली ये तो आपको सपोर्ट लेगा ही और मार्केट दोबारा ऊपर की ओर जा सकता है, और मार्केट किया ऐसा थोड़ा देर के लिए। और देख सकते हैं दूसरा है ये कि ये जो पिछला स्विंग हाई था वो एक्चुअली क्या हुआ ना, अब ये दोबारा सपोर्ट का लेगा। तो मेरे पास दो पॉइंट थे चौवालीस हज़ार में मतलब एग्जिट करने का। पहला पॉइंट चौवालीस हज़ार अपने आप में एक सपोर्ट रेजिस्टेंस का काम करेगा। दूसरा ये जो स्विंग हाई है वो पिछली स्विंग हाई जो चौवालीस हज़ार को रिस्पेक्ट करके मार्केट थोड़ा सा नीचे गया था, फिर दोबारा पुल बैक किया मार्केट। तो बस यही सब माइंड में रखते हुए दोस्तों मैंने अपना पोजीशन को स्क्वायर अप कर दिया। हालांकि आप अगर मैं पोजीशन को होल्ड करता तो एक अच्छा खासा profit देखने को मिलता, लेकिन वो होता है ना दोस्तों, अभी जो आपका चार्ट जब बन जाता है तो आपको लगता है कि हाँ मार्केट ये मुझे होल्ड करना चाहिए था, मार्केट देखो कितना नीचे गया। लेकिन लाइव मार्केट में आपको पता ही नहीं चलता है ना, हो सकता है कि मार्केट दोबारा यहाँ से ऊपर की ओर चला जाए, तब तो आपको बड़ा लॉस देखने को मिलेगा। तो इसीलिए जब चार्ट बन जाती है तो गेम बड़ा ईजी लगता है, लेकिन लाइव में ना पूरा साइकोलॉजी को हिला के रख देती है। अगर एक दो trade भी गलत जाता है ना, उसके बाद सब कुछ आप प्रिंसिपल भूल जाते हैं। तो I am sure दोस्तों आपको पता है दोस्तों, इसीलिए मैं ये वीडियो बनाता हूँ ताकि मैं आपको ग्राउंड रियलिटी दिखा सकूँ, ग्राउंड लेवल से आपको रिपोर्टिंग दिखा सकूँ कि हाँ मतलब इतना ईजी नहीं है दोस्तों trading. लेकिन हाँ इतना ईजी नहीं है मानते हैं, लेकिन नामुमकिन भी नहीं है। आप लोग जैसे मेहनत कर रहे हैं, मैं भी आप लोग की तरह ही मेहनत कर रहा हूँ दोस्तों। और I am sure आप जैसे आपके अंदर उम्मीद होगी कि आप भी एक दिन तरक्की करेंगे, वैसे मेरे अंदर भी है दोस्तों कि एक दिन मैं सक्सेस पाऊँगा। तो I am sure दोस्तों आप लगे रहिए, आप ज़रूर कामयाब होंगे दोस्तों। तो मिलते हैं बहुत जल्द एक और नई वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा दोस्तों।